Hello students, मैं विशाल गुप्ता आपका टीचर। इस वीडियो में मैं आपको क्लास 12 सब्जेक्ट अकाउंटेंसी का जो हमारा चैप्टर चल रहा है RETIREMENT OF A PARTNER, उसका सोल्यूशन कराने जा रहा हूँ from the book of T S Grewal, question number 43 का। स्टूडेंट्स, आपने ये क्वेश्चन देख लिया है, क्वेश्चन है पेज नंबर 6.73 में, ठीक है जी। उसमें हमें लीजा, मोनिका एंड निशा तीन पार्टनर्स का बारे में बताया कि उनकी प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो two is to two is to one की है और बैलेंस शीट गिवन है। साथ में 31 मार्च 2019 को मोनिका रिटायर हुई है, ठीक है जी। तो उसके बाद ये कुछ एडजस्टमेंट्स गिवन है और लास्ट में लिखा है कि प्रिपेयर रीवैल्यूएशन अकाउंट। तो सबसे पहले हम भी रीवैल्यूएशन अकाउंट बनाएंगे, ठीक है जी। बाकी सब क्वेश्चन तो आपने पढ़ लिया है और साथ के साथ जब एडजस्टमेंट्स आएंगी मैं आपको बताता जाऊंगा कि कैसे एडजस्टमेंट्स को पास करना है। अब 43 क्वेश्चन करने के बाद और ऑलमोस्ट इतनी ही इलस्ट्रेशन करने के बाद आप लोग समझ चुके हो कि आपको क्या-क्या करना होता है। रीवैल्यूएशन के साथ उसने पार्टनरशिप के कैपिटल, पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट भी मांगे हैं, ठीक है जी, और बैलेंस शीट भी मांगी है। ओके, बैलेंस शीट के लिए मैं यहाँ पे आपको उसका फॉर्मेट मैंने बना दिया है, ठीक है जी। एक एक करके हम अटेम्प्ट करते जाते हैं। चलो ठीक है, सबसे पहले रीवैल्यूएशन की ही बात करेंगे। तो रीवैल्यूएशन में उसने हमें बताया है कि लैंड एंड बिल्डिंग भी एप्रिशिएटेड बाय 2,40,000। तो इसका मतलब ये डेबिट, ये क्रेडिट, अब ये रुपीज़, ये पर्टिकुलर्स, ये चीज़ें सारी उतनी ही इंपॉर्टेंट है जितना कि क्वेश्चन का आंसर होता है, ठीक है। विदाउट फॉर्मेट, फॉर्मेट्स क्वेश्चन करने का कोई फ़ायदा नहीं है, आपको मार्क्स नहीं मिलेंगे। ये कोई मैथमेटिकल कैलकुलेशंस का पेपर नहीं है, ये accounts का फॉर्मेट के साथ ही पेपर में चेकिंग होती है और उसी तरीके से आपको मार्क्स मिलेंगे। लैंड एंड बिल्डिंग कितने की बड़ी है, 2,40,000 की। ओके जी, 50% of the stock was taken over by the retiring partner at fifth, uh, book value. तो बुक वैल्यू तो इसका मतलब ना कम हुआ ना बढ़ा, तो वो यहाँ नहीं आएगा, पार्टनर को हम ट्रांसफर कर देंगे बाद में। Provision for doubtful debts is to be made 5%। तो यहाँ पे डेटर्स पे ऑलरेडी है, नहीं है। क्रेडिट साइड मतलब लाइबिलिटी साइड में भी देख लो कहीं है तो नहीं है ना, नहीं है। तो इसका मतलब आपको क्रिएट करनी है to provision for doubtful debts. तो 5% कितनी बनी, अ, 4 लाख का पाँच बीस हज़ार आ गया, ठीक है जी। और बिल्डिंग का यहाँ एप्रिसिएशन था उसी के साथ लिखा हुआ है मशीनरी टू बी डेप्रिसिएटेड, तो यहाँ पे आ जाएगा मशीनरी अकाउंट, टू मशीनरी अकाउंट भी आ जाएगा। कितने रुपए से, 10% है तो 1,20,000 आ गया। ओके जी, तो अब उस, इसके अलावा क्या एडजस्टमेंट है, गुडविल की है और कैपिटल की है और रीवैल्यूएशन से रिलेटेड यही थी। तो इसका मतलब रीवैल्यूएशन अकाउंट हमारा यहीं पे क्लोज हो जाएगा और ये हमारा आ रहा है प्रॉफिट दो लाख चालीस हज़ार, दो लाख चालीस हज़ार और उसमें ये आ गया 1,40,000। तो 1 लाख का क्या आ गया हमारा गेन आ गया, टू गेन ट्रांसफर्ड To partners capital accounts. तो ये आ जाएगा Lisa, Monica and Nisha, Lisa, Monica and Nisha. और यहाँ इतनी अच्छी बात है कि यहाँ तक क्वेश्चन में आपको अभी बिल्कुल नहीं पता कि कौन रिटायर हो रहा है और ना ही हमें पता करने की अभी ज़रूरत पड़ती है। रीवैल्यूएशन अकाउंट में सभी पार्टनर्स को प्रॉफिट या लॉस डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है, ठीक है जी। तो ये आ गया, पाँच से डिवाइड कर दो बीस हज़ार और ये चालीस हज़ार और चालीस हज़ार। कैपिटल अकाउंट में भी जनरल रिजर्व या कोई बाकी एडजस्टमेंट्स करते वक्त हमें नहीं पता चलता कि कौन सी, कौन सा पार्टनर रिटायर हो रहा है। हमें सारी ओल्ड रेशो में जब तक बांटनी है तब तक कोई दिक्कत नहीं आती, ठीक है जी। हमें फ़र्क कहाँ पे पड़ना शुरू होता है, जब गुडविल की ट्रांसफ़र एंट्री करनी होती है रिटायरिंग पार्टनर को, वहीं से हमें एहसास होना शुरू होता है कि पार्टनर्स कोई रिटायरमेंट वाला क्वेश्चन है और कौन सा पार्टनर रिटायर हो रहा है, और ताकि उसको क्रेडिट किया जा सके गुडविल को। तो यहाँ पे आएगा by balance brought down. By balance brought down कितने का है स्टूडेंट्स, चौदह लाख का, अगेन चौदह लाख का, और कितना है तीन लाख साठ हज़ार का, इसका तीन लाख साठ हज़ार का आ गया। ओके जी, ठीक है स्टूडेंट्स। चलो अब उसके बाद रीवैल्यूएशन का प्रॉफिट ट्रांसफ़र कर देने हैं। प्रॉफिट, प्रॉफिट कितना है हमारा यहाँ पे चालीस चालीस बीस, बीस, चालीस हज़ार, चालीस हज़ार और बीस हज़ार। ओके जी, तो उसके बाद हमें गुडविल की कैलकुलेशन करनी है, और तो कुछ भी नहीं है, देखो रिजर्व भी कोई नहीं है और, अ, एसेट साइड में भी कोई नहीं है वो, अंडरस्टूड, कोई एडजस्टमेंट एडवर्टीजमेंट सस्पेंस की नहीं है, ठीक है। तो ना ही पी एंड एल से रिलेटेड है, ना ही पुरानी गुडविल है। तो गुडविल के लिए वर्किंग नोट बनाएंगे, working note for question number forty three continued, ठीक है जी। तो यहाँ पे calculation of goodwill, calculation of goodwill for retiring partner, है ना जी, रिटायरिंग पार्टनर की यहाँ पे आ जाएगी। ओके जी, तो चलिए अब हमें इसकी वर्किंग कर लेते हैं। गुडविल फर्म की कितनी गिवन है हमें, three lakh. Goodwill of the firm कितना है बेटे, थ्री लाख का। ओके जी, और पार्टनर अब बताइए कौन रिटायर हो रहा है, तो रिटायर हो रहा है कौन पार्टनर, मोनिका रिटायर हो रही है। बैलेंस शीट के अगली लाइन में लिखा हुआ मोनिका रिटायर्स। मोनिका का शेयर कितना है, मोनिका सेंटर वाली है ना, तो दो बाय पाँच उसका शेयर है। तो Monica's, Monica's share of goodwill कितना कैलकुलेट करेंगे, तीन लाख का दो बाय पाँच, पाँच छः एक लाख बीस हज़ार आ गया, एक लाख बीस हज़ार। और ये देखिए ओल्ड रेशो हमारी कितनी थी सारे पार्टनर्स की, लीजा, दूसरा कौन है, मोनिका, और तीसरे निशा, ठीक है जी। तो उनकी ratio two is to two is to one है। मोनिका जब रिटायर होगी वो निकल गई, तो और कोई इन्फॉर्मेशन जब नहीं होती तो टू इज टू वन की ही न्यू रेशो रहेगी ना, न्यू रेशो, और इतना ही गेनिंग रहेगा, इतना ही क्या रहता है बेटे, गेनिंग रेशो। तो ठीक है, ये लीजा का gain and new and this is again Nisha का गेन एंड न्यू। तो गुडविल कैसे डिस्ट्रीब्यूट होगी, तो अब आएगा Liza's gaining amount. Gaining amount कैसे आएगा, एक लाख बीस हज़ार का दो बाय तीन, दो बाय तीन, चार तीन अस्सी हज़ार ये आ गया, चार कट गया, चार दूनी आठ हज़ार हो गया। और निशा गेनिंग अमाउंट कैसे आएगा, एक लाख बीस हज़ार का एक बाय तीन और वो आ गया चालीस हज़ार, ठीक है जी। तो ये एक लाख बीस हज़ार, तो एक लाख बीस हज़ार हम इसके अकाउंट में क्रेडिट कर देंगे बाय लीजा एंड बाय, बोलिए बाय निशा। कितना किसको जाएगा, मोनिका को। ये पहले इसमें डैश डैश कर लो ताकि पता चले कि कुछ और ना गलती से किसी और अकाउंट में ना चले जाए। तो यहाँ पे आएगा मोनिका के अकाउंट से इन दोनों को डेबिट हो जाएगा अस्सी हज़ार और चालीस हज़ार, ठीक है जी, अस्सी हज़ार और चालीस हज़ार, ओके। तो ये एंट्री हमारी यहाँ पे आ गई, ओके। उसके बाद हमें क्या करना है, उसका लोन अकाउंट निकालना है, टू मोनिकाज लोन अकाउंट, और उनके बाद में कैपिटल फ्रीज करते हैं, ठीक है जी। तो मोनिका का लोन अकाउंट हम यहाँ कैलकुलेट करेंगे। मोनिका के कितने पैसे हैं, चौदह लाख अस्सी हज़ार, पंद्रह लाख बीस और पंद्रह लाख साठ हज़ार बन गया ये, पंद्रह लाख साठ हज़ार, और डेबिट साइड में कुछ भी नहीं है। तो देखो उसका कितना बना, हाँ उसको, अ, स्टॉक लेके गया ना वो, मोनिका क्या लेके, रिटायरिंग पार्टनर तो मोनिका है, तो उसको स्टॉक जाएगा, टू स्टॉक। कितना स्टॉक हमारे पास, दस लाख का फिफ्टी परसेंट, पाँच लाख वो ले गई, तो बाकी क्या बच गया, दस लाख साठ हज़ार। क्या बच गया बेटे, दस लाख साठ हज़ार। तो ये बैलेंसिंग फिगर आ गया पंद्रह लाख साठ हज़ार में स्टॉक एसेट वो ले जाएगी, ठीक है बेटे, ओके जी। तो चलिए अब यहाँ पे इनके हम बैलेंस कैरी फॉरवर्ड निकाल लेते हैं। बैलेंस कैरी डाउन कैसे आएगा बेटे, क्योंकि वो कह रहा है टोटल कैपिटल फर्म की कितनी है, सत्ताईस लाख की। तो मैं यहाँ पे आपको वर्किंग करके देता हूँ, वर्किंग नोट एक और बना लेते हैं हम, वर्किंग फॉर, ये पहला वर्किंग नोट था ना गुडविल का, और दूसरा कहाँ पे आएगा अब, working for capital of new firm, new firm of Lisa and Nisha की, निशा, ठीक है। तो उनकी कैपिटल कितनी है बेटा, ये लीजा का कितना आएगा, इक्कीस लाख का बच्चे, नहीं सत्ताईस लाख बोल रहे हैं वो, सत्ताईस लाख को दो बटे तीन उनकी रेशो है, ये नौ दूनी अठारह, एक लाख आ जाएगा, ठीक है जी। और यहाँ पे निशा की जो कैपिटल आएगी वो आएगी सत्ताईस लाख इंटू एक बाई तीन तो नौ लाख, ठीक है जी। तो ये आ जाएगा सत्ताईस लाख। ओके ओके, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा अठारह लाख और ये नौ लाख। तो अब वो क्या कह रहा है साथ में, और बाकी किसमें डालना है पैसा, and for this purpose current accounts, तो किसका मतलब कैश में नहीं जाएगा, करंट अकाउंट में जाएगा। तो मेरे को लग रहा है ये देखो चौदह लाख और ये अठारह लाख, तो इस तरफ जाएगा by current account. Current account ये लीजा के करंट अकाउंट में चला जाएगा, ठीक है, लीजा एंड उधर निशा का भी वही जाएगा क्योंकि ये बैलेंस है उसका नौ लाख चालीस हज़ार का ज़्यादा है, ठीक है। तो लीजा वाला पैसा लीजा के अकाउंट में और निशा का निशा वाले अकाउंट में, इसको डैश कर दो क्योंकि इसमें कुछ नहीं जाएगा। अठारह लाख अस्सी हज़ार ये आ गया, अठारह लाख अस्सी हज़ार ये आ गया, ओके जी। और उसमें से चौदह चालीस माइनस कर दिया, अठारह अस्सी में से चौदह चालीस हमने माइनस कर दिया, कितना आ गया चार लाख चालीस हज़ार, चार लाख चालीस हज़ार हमारा ये आ गया। और ये कितना है नौ लाख चालीस हज़ार, नौ लाख चालीस हज़ार में से हमने क्या किया तीन सौ साठ और बीस माइनस कर दिया तो पाँच लाख साठ हज़ार ये करंट अकाउंट में चला गया। दोनों के डेबिट बैलेंस आएंगे, डेबिट बैलेंस है तभी तो ये कैपिटल के किस में ट्रांसफ़र किया हमने, क्रेडिट में ना, हाँ ओके। तो ये दोनों के डेबिट बैलेंस है, ये आ गया नौ लाख चालीस हज़ार का, ठीक है स्टूडेंट्स। ये बन गए हमारे capital account. No doubt balance ये है, लेकिन बैलेंसिंग फिगर हमारी ये कैलकुलेट होगी लोन इसके केस में और इसके केस में ये, because हमें सत्ताईस लाख की कैपिटल गिवन थी, हमने उसको न्यू रेशो में अपोर्शन कर लिया, डिस्ट्रीब्यूट कर लिया। जो वर्ड आपको अप्रोप्रिएट लगता है उसको लिख लीजिए, लेकिन उनको न्यू रेशो में देना है पैसा, ठीक है जी। चलिए अब हम बात करते हैं इसकी बैलेंस शीट की। सो बैलेंस शीट कैसे बनेगी स्टूडेंट्स इसकी, ये रही बैलेंस शीट का मैंने फॉर्मेट बना के रखा हुआ है। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 43 कॉन्टिन्यूड करते हुए, ठीक है जी, ये आ जाएगा लायबिलिटीज़, ठीक है बेटे, और ये आ जाएगा एसेट्स एंड रुपीज़। तो यहाँ पे सबसे पहले लायबिलिटी साइड शुरू करते हैं क्योंकि उसमें आइटम्स कम होती हैं। ट्रेड क्रेडिटर्स, ट्रेड क्रेडिटर्स में कोई चेंज किया हमने? नो, कोई चेंज नहीं किया। तो ये आ गया एक लाख साठ हज़ार। और उसके बाद बिल्स पेबल, बिल्स पेबल में भी हमने कोई चेंज नहीं किया था, तो वो फिगर भी वैसे ही आ जाएगी दो लाख चौतालीस हज़ार, ठीक है जी। और उसके बाद एम्प्लॉयज़ प्रोविडेंट फंड, ये कितने का बेटे, छिहत्तर हज़ार का। और अब उसके बाद अब क्या लिखेंगे, कैपिटल accounts, किसका, लीजा का और निशा का। लीजा का कैपिटल अकाउंट कितना है, अठारह लाख का बेटे, और दूसरे का निशा का नौ लाख का। और मोनिका का लोन अकाउंट आएगा, मोनिकाज लोन अकाउंट, ये आ जाएगा नौ लाख साठ हज़ार का था, नहीं दस लाख साठ हज़ार का, दस लाख साठ हज़ार का, ओके जी। तो अब हम इसको फ्रीज कर देंगे। ये देखिए ना, उसका जो लोन ये देखिए उसका जो लोन अकाउंट बनाया था ये फिगर थी ना, ये तीनों फिगर मैंने ली, अठारह और नौ और दस लाख साठ हज़ार। चलिए अब इसको हम क्या करेंगे, लाइबिलिटी साइड को मिला दीजिए, एक लाख साठ हज़ार जमा दो लाख चौतालीस हज़ार जमा छिहत्तर हज़ार जमा अठारह हज़ार लाख जमा नौ लाख जमा दस लाख साठ हज़ार, तो ये बन गया बतालीस लाख चालीस हज़ार, बतालीस लाख चालीस हज़ार ये बन गया, ठीक है जी। और उसके बाद, उसके बाद क्या बनेगा, उसके बाद लैंड एंड बिल्डिंग यहाँ आएगा, उसके बाद क्या आएगा, land and building. Land and building कितने की है, ऑलरेडी दस लाख की और दो चालीस की बढ़ गई, तो ये बन गया बारह लाख चालीस हज़ार का। उसके बाद है मशीनरी, मशीनरी कम हुई है हमारे पास, मशीनरी ऑलरेडी बारह लाख की थी तो एक लाख बीस हज़ार माइनस होके ये बचेगा दस लाख अस्सी हज़ार, ठीक है जी। और उसके बाद स्टॉक फिफ्टी परसेंट पार्टनर ले गया था तो रिमेनिंग कितना बचा, रिटायरिंग पार्टनर को दिया था ना मोनिका को पाँच लाख का, तो पाँच लाख के रहा। और डेटर्स में सन्ड्री डेटर्स, सन्ड्री डेटर्स में हमने प्रोविजन माइनस करनी है, ठीक है जी। डेटर्स कितने बेटे, चार लाख के। डेटर्स कितने हैं बेटे, चार लाख के, लेस प्रोविजन, प्रोविजन कितने की बनाई थी हमने, बीस हज़ार की। देखिए ज़रा, प्रोविजन हमने बनाई थी बीस हज़ार की, तो यस ये आ जाएगा तीन लाख अस्सी हज़ार का, ये आ गया तीन लाख अस्सी हज़ार का, ठीक है जी। तो अब लास्ट में क्या बच गया हमारे पास, बैंक का बैलेंस, बिकॉज हमने बैंक में कुछ चेंज किया ही नहीं था, बिकॉज जो भी कैपिटल से रिलेटेड एडजस्टमेंट थी वो तो करंट अकाउंट में आई थी। तो यहाँ आएगा लीजाज, मैंने लीज शाह लिख लिया, लीजा, लीजाज करंट अकाउंट और दूसरा Nisha's current account, Nisha's current account पूरा लिख लेते हैं, करंट अकाउंट। तो इसमें बैलेंस आएगा लीजा में चार लाख चालीस हज़ार का, जो ये बैलेंसेस आए थे ना बेटा, ये वाले बैलेंसेस हम इसकी बात करें, ये दोनों क्योंकि हमने कैपिटल की क्रेडिट साइड में लिखे हैं, इसका मतलब करंट अकाउंट के डेबिट बैलेंसेस होते हैं, ठीक है जी। चलिए अब यहाँ पे आ जाएगा पाँच लाख साठ हज़ार, ऑलमोस्ट पूरा स्पेस घेर लिया इसने, मैंने अंदाजे से ही छोड़ा था इतना स्पेस, लेकिन ये पूरा ही कवर कर लिया। बारह लाख चालीस हज़ार, दस लाख अस्सी हज़ार जमा पाँच लाख जमा तीन लाख अस्सी हज़ार, चालीस लाख, चार लाख चालीस हज़ार, बतालीस लाख चालीस हज़ार, बतालीस लाख चालीस हज़ार, ठीक है स्टूडेंट्स, ये सारा हमारा आंसर आ गया, ठीक है। ये दस लाख साठ हज़ार है। तो इसी के साथ ये balance sheet forty third question की भी कंप्लीट हुई, ओके जी, और ये क्वेश्चन भी कंप्लीट होता है। तो मैं ये क्वेश्चन के साथ साथ ये वीडियो भी यही कंक्लूड कर रहा हूँ। आई होप कि आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियोज़ लगातार देखते रहें। ओके जी, डन।